काजी खेडा गाउं में प्रबासी मजदूरों को तैसील कांट की लेखपाल द्वारा हुआ राशन वित्रन तैसील कांट के गाउं काजी खेडा में कुछ लोग बाहर से आये थे जो बाहर रहकर मजदूरी करते थे पूरे देश में लोगडाउन लगने से कामकाज बंद हो गया जिससे सभी लोग अपने घरों को पापस हो गए निगरानी समीती के सदस्यों ने स्वास्ति विभाग द्वारा सभी लोगों को कौरेंटीन करा दिया था जिनकी देखभाल के लिए सरकार द्वारा राशन भेज मरीज पॉजिटिव पाया गया था और वेस्वस्त होकर अपने घर आ गया उनके लिए सरकार से राशन आया है और निशुल्क बित्रण किया जा रहा है इस सब बहार से पेरवासे आया है मैई में आया हूए है इसमें इतिड्य कृड़ा रहा है वेगृजर विए ज़ा के लिए सब बहार से पिरवासी आया है भी क्वारिंटिन में है भी इने सब्संट कर दो होगा रहा है। क मैने भी आपके प्रधान ची बताएं का जी खेड़े में जो आज राशन वित्रन हो रहा है क्या मामना ये जो सलोग आयो थे फिरवासे शिर्मिक जो है यहां से गए हो जो बाहर सा आए हैं अनके लिए सरकार दुवारा ये गल्ला वित्रण हो दिया कितने लोग व्यां कर दिया आज तो अबी लगबक साथ लोगों को होगा आज ये मैही में आएं है बाकी कुछे जो गाहों में पर्सों कितना कर रहा दा मींदा उको पर्सों कर रहा था लगवग इने लगा के सब लगवग इस लोग के आसपास हो जाएगे क्या नाव आपको इधर रही शामत निगरानी समयती का सदस्यां और पुरुशमित्रमिवी गजिए आज ये रासन वित्रण हो रहा है क्या नाम आपका मेरा नाम हरवेट सिंग है किस पत्राइब मैं संग्रे अमीन के पत्पर कारे तुम्हें काजी खेड़ा में ये काजी खेड़ा में जो पहली पहली माई से और 31 माई के बीच में जो प्रवासी है इस गाउं के लोग बहार मजदूरी बगारा करते थे दूसरे पिर्देसों में उन लोगों को ये सरकार द्वारा है लाया गया है और इनके खाने पीने की चुके ये इस समय होम कोरंटाइन है घर पर ही इनको 21 दिन के लिए किया गया है तो जो इनके खाने पीने की विवस्ता भी सरकार ने वो एक किट इनको दी गई है उसमें आटा पिर्देहन जी के माध्यम से और लेक वाल जी के दिया जाए इनको